Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी partnership का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। हालांकि आपकी बुक में फर्स्ट चैप्टर एनपीओ है, बट आपको पता है कि partnership की शुरुआत में partnership फंडामेंटल से होती है और बाकी सारे आने वाले chapter goodwill, change in PSR इस पर डिपेंड है। यानी कि कहूँ तो partnership फंडामेंटल हमारा बेसिक होता है partnership की बुक का। अगर ये चैप्टर नहीं किया तो आने वाले चैप्टर्स को समझने में बहुत मुश्किल आ जाती है। तो सबसे पहले बेस यहीं से बनता है। एनपीओ को तो अभी दो तीन साल पहले ही partnership में ऐड किया है, अदरवाइज partnership का बेस ही ये चैप्टर स्टार्टिंग ही ये होती थी। तो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। class 11 में कहाँ तक पढ़ाई हो चुकी है? class 11 में हमने सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में पढ़ा था, जिसमें trading account, profit and loss, balance sheet कैसे बनाई जाती है वो सीखा था। अब एक partnership में क्या-क्या चीज़ें बनती है, partnership को कैसे डील किया जाता है उसे सीखेंगे। तो सबसे पहले partnership आखिर होती क्या है? तो देखो partnership का बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। जब दो लोग या दो से ज़्यादा लोग आपस में बैठ के डिसाइड करते हैं कि चल यार कोई बिजनेस करते हैं, तो उसे partnership कहते हैं, राइट। सो partnership में मिनिमम दो लोगों का होना तो ज़रूरी है। अब जैसे आप लोग किसी भी अपने दोस्त के साथ, कजन्स के साथ बैठ के जब डिसाइड करते हो कि यार कुछ काम करना है, पैसा कमाना है, तो वो क्या है, आप क्या डिसाइड कर रहे हो partnership के बारे में। अगर आप उसे कंपनी में रजिस्टर्ड नहीं कराते तो, राइट, डिपेंड करता है कि आप उसे रजिस्टर्ड कहाँ करा रहे हो, आपकी फॉर्मेलिटीज़ क्या है। तो partnership क्या होती है, बेसिक फंडामेंटल ये है कि दो या दो से ज़्यादा लोग जब मिलकर कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो उसे हम partnership कहते हैं। partnership के लिए हमें एक्ट दे रखा है, partnership act 1932। कौन सा एक्ट है? partnership act 1932, जिसमें सारी rules regulation about the partnership, partnership में क्या-क्या चीज़ें होती है, partnership की क्या फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, सब कुछ हमें इस एक्ट में मिलता है, ठीक है। कंपनीज एक्ट में कंपनी के बारे में मिलता है। अभी हम बात करेंगे partnership की, हमें कंपनी के लफड़े में नहीं पड़ना, हमें तो सिंपल अपना बिजनेस करना है, तो हम तो एज अ पार्टनर partnership के अंडर करेंगे। तो गाइस partnership की डेफिनेशन है, partnership is the relationship, relationship कह सकते हो, एग्रीमेंट कह सकते हो, between a person who have agree to share the profit of the business. जो क्या कह रहे हैं कि भाई तैयार है किस चीज के लिए, who have agree to share the profit of the business, जो कह रहे हैं कि हम बिजनेस का प्रॉफिट शेयर करेंगे, कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all. यानी कि या तो सारे मिलकर उसी को चला रहे हैं या फिर दो बंदों ने पैसा लगा दिया, एक उसे चला रहा है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे बड़े भाई बहन पैसा लगा देते हैं और हम उस चीज़ को रन करते हैं। तो ऐसा भी होता है कि एक के बेसिस पर हम चलाते हैं बट बाकी लोग पैसा लगा के बैठ जाते हैं। आपने 11th में टाइप्स ऑफ पार्टनर्स भी पढ़े हैं कि कितने टाइप के पार्टनर होते हैं।
सो partnership की डेफिनेशन तो बहुत आसान सी थी। Partnership is the relationship और एग्रीमेंट, कुछ भी कह सकते हो, between a person who have agree to share the profit of the business carried on by all और any of them acting for all, और बाकी के बेसिस पर एक बंदा काम करे। अब ये जो इसकी डेफिनेशन है ये हमें सेक्शन 4 partnership एक्ट में दे रखी है, इसी में से इसके फीचर्स निकल के आते हैं। सबसे पहला फीचर है गाइस रिलेशनशिप। रिलेशनशिप जिसे हम एग्रीमेंट कहते हैं। partnership किसी एग्रीमेंट पे बेस होता है, यानी कि आपने जो जो चीज़ें डिसाइड करी, क्या डिसाइड करोगे आप? आप डिसाइड करते हो कि भाई हम प्रॉफिट आधा आधा शेयर करेंगे, दैट इज द एग्रीमेंट। आप कहते हो कि मैं इतना पैसा लेके आऊँगा, मैं 10 लाख लेके आऊँगा, मैं 5 लाख, मैं 3 लाख, मैं 2 लाख, दैट इज द एग्रीमेंट। आप कहते हो कि जो भी हम पैसा बिजनेस में लेके आएंगे वो हम वापस विद इन अ 1 ईयर नहीं लेके जाएंगे, दैट इज द एग्रीमेंट। तो जो भी आपकी शर्तें होती हैं वो एग्रीमेंट होता है। सो partnership एक एग्रीमेंट पर बेस्ड होता है, राइट? वरना हर कोई अपनी मर्जी चलाता रहेगा जब मन करेगा। सो, सबसे पहला जो इसका फीचर है that is the agreement between person की अगर मैं बात करूँ तो सेकंड फीचर होता है टू और मोर पर्सन, यानी कि partnership को चलाने के लिए मिनिमम 2 लोग चाहिए, तो मैक्सिमम कितने चाहिए? सो मैक्सिमम 50 लोगों की, मैक्सिमम 50 लोग ही partnership में हो सकते हैं। तो दूसरा फीचर्स भी हमें पता चल गया, यानी कि 2 और मोर पर्सन, एग्रीमेंट बोले तो फर्स्ट फीचर। थर्ड फीचर क्या है? शेयर द प्रॉफिट, यानी कि बिजनेस में प्रॉफिट एंड लॉस को शेयर करना, क्योंकि यहाँ पे हम सर्विस मोटिव से नहीं आ रहे, हमें प्रॉफिट के साथ साथ लॉस भी हो सकता है, तो शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस भी इसका फीचर है। इसके बाद आता है गाइस ऑफ अ बिजनेस, यानी कि यहाँ पर हम एक बिजनेस करने आते हैं। बिजनेस का मकसद क्या होता है? पैसा कमाना, और वो business must be a lawful business होना चाहिए, यानी कि कोई गलत काम नहीं करना partnership में आके, हमें सही काम ही करना है। तो 1 2 3 4 तो फीचर हो गए। पांचवा फीचर क्या है? कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all, ये इसका पांचवा फीचर है, यानी कि सब मिलकर चला लो यार, या फिर उन सब के बिहाफ पर एक या दो बंदे भी चला सकते हैं। सो, ये partnership के फीचर्स हैं, यानी कि ये चीज़ें partnership में पाई जाती हैं, ठीक है, और ये होनी चाहिए आपको partnership बनाने के लिए। partnership का एक्ट समझ आ गया, 1932 है। अब हमारे फीचर्स तो चलो हो गए, अब बात करते हैं partnership deed की। देखो जो आप यहाँ पे रिलेशनशिप की बात कर रहे थे, ये रिलेशनशिप का मतलब था एग्रीमेंट, राइट? क्या मतलब था? एग्रीमेंट। अब जो भी हम आपस में लाइक सपोज करो चार बंदे बैठकर कोई भी बिजनेस डिसाइड करते हैं, एग्रीमेंट बनाते हैं, it can be oral and written हो सकते हैं, यानी कि आपने बात चार बंदों के बीच में कही है तो आपकी बात में दम होगा, लेकिन ओरल भी आप बात कर सकते हो कि भाई ये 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 शर्तें हैं। आप रिटर्न भी लिख सकते हो। जब आपका partnership में रिटर्न एग्रीमेंट होता है that is called partnership deed, यानी कि रिटर्न डॉक्यूमेंट को या रिटर्न एग्रीमेंट को हम partnership deed कहते हैं।
और ये होना चाहिए, मतलब होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कल को अगर कोई बंदा बात से मुकर जाता है या लड़ाई झगड़े करता है तो इस एग्रीमेंट के तौर पर आपके पास प्रूफ रहता है कि भाई हमने देखो ये बातें लिखी थी और देख तेरे भी साइन है, राइट। सो partnership एग्रीमेंट जो है वो हमारे राइट्स एंड ड्यूटीज़ को उसमें गवर्न करता है, उसको संभाल के रखता है और जब भी कभी डिस्प्यूट होता है, लड़ाई झगड़ा होता है, तो उसे सुलझाने में हमारी मदद करता है। इसलिए partnership deed जो होता है वो क्या होता है, एक रिटर्न एग्रीमेंट होता है। अगर मैंने अपनी partnership में रिटर्न लिखवा दी ये सारी चीज़ें, दूसरे पार्टनर्स ने भी लिखवाई हैं, तो that is the partnership deed. Is it essential? क्या ये होना ही चाहिए? सो, ऐसा नहीं है गाइज कि ये बहुत ही ज़रूरी होता है, इसके बिना तो partnership चल नहीं सकती, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये एसेंशियल नहीं होता, बट अगर आप कराते हो तो आपको इसका बेनिफिट ज़रूर मिलता है, क्योंकि बाद में लड़ाई झगड़े नहीं होते। इसके बाद हम बात करेंगे गाइज, अगर आप partnership deed नहीं बनाते और आपस में बाद में लड़ाइयाँ करते हो कि भाई मैंने तो ये बोला था, दूसरा बंदा कहते तूने कब ये बोला था, तो अगर ऐसी सिचुएशन अराइज होती है तो partnership act 1932 अप्लाई हो जाएगा। क्या होगा? Partnership एक्ट 1932 अप्लाई हो जाएगा। अब आपने अपना तो एग्रीमेंट जो बनाया था, ओरल बनाया था, उस पर यकीन किया नहीं जा रहा, तो partnership deed के आ, नहीं बनाई आपने, क्योंकि अगर जैसे सपोज करो मैं और मेरे चार पर्सन और हैं, उन्होंने अपना रेशो तैयार किया था कि भाई हम प्रॉफिट जो शेयर करेंगे, मैंने बोला कि मैं 50% लूँगी, बाकी दो ने बोला कि हम 25-25% लेंगे, ठीक है, ये बात डिसाइड हुई है। लेकिन बाद में अगर हम मुकर जाते हैं तो क्या कोर्ट मेरी सुनेगा? नहीं सुनेगा ना, उनकी सुनेगा। क्या होगा, हमारा partnership एक्ट 1932 लग जाएगा। वो क्या कहेगा? वो ये कहेगा कि भाई प्रॉफिट एंड लॉस जो भी होगा वो इक्वल बांटा जाएगा। क्या होगा? इक्वल बांटा जाएगा, उसमें किसी को भी 50, 25, 20 ये अगर आपका था तो भैया लिखवाते, नहीं लिखवाया तो इक्वल बटेगा। तो partnership एक्ट हमारा 1932 कहता है कि प्रॉफिट एंड लॉस इक्वल मिलना चाहिए, ठीक है। अगर आपने डीड नहीं बनाई, अगर डीड बनाई है, लिखा है तो प्रूफ दिखा दो, प्रूफ नहीं है तो आपको एक्ट को पालन करना होगा, एक्ट का पालन करना होगा, ठीक है। इसके बाद दूसरी चीज़ कही एडमिशन ऑफ अ पार्टनर। कोई भी नए पार्टनर को तभी एडमिट किया जा सकता है जब सारे पार्टनर एग्री होंगे, ठीक है। ये नहीं कि भाई एक बंदा थोड़ा नाराज था कि यार ये मेरा दुश्मन है तुम इसे ऐड कर रहे हो, तो नहीं किया जाएगा, सारे पार्टनर के कंसेंट से ही ऐड किया जाता है। उसके बाद है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। आखिर ये क्या है? देखो इसकी कैलकुलेशन आपको इस चैप्टर में सीखने को भी मिलेगी। जो भी आप बिजनेस में कैपिटल लगाओगे उस पर आपको पैसा partnership दे, तो आ, ये कहता है एक्ट की नहीं दिया जाएगा। So partner interest on capital वो कहता है नॉट अलाउड. आपने जो भी पैसा लगाया बिजनेस में, अपने अपना ही तो बिजनेस है उसमें लगाया है, तो आपको कोई भी उस पर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। आपने लोन थोड़ी दिया है, ठीक है ना, तो आपने तो अपने ही बिजनेस में पैसा लगाया, आपको उस पर भी इंटरेस्ट चाहिए, तो एक्ट मना करता है। सेम वे में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, अगर आप अपनी partnership में से कुछ पैसा निकाल के ले जाते हो फॉर अ पर्सनल यूज, तो उस पर क्या आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा partnership फर्म को? तो वो कहता है कि नहीं, एक्ट कहता है नहीं देने की ज़रूरत। इसके बाद इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर आपने partnership को लोन दिया है तो आपको 6% पर एनम का इंटरेस्ट लेने का अधिकार है। ये अधिकार हमें एक्ट 1932 देता है कि आपने अगर अपनी फर्म को लोन दिया है तो आपको 6% पर एनम के हिसाब से उस पर इंटरेस्ट मिल सकता है। उसके बाद है रेम्यूनरेशन टू अ पार्टनर, यानी कि कोई भी पार्टनर को सैलरी कमीशन नहीं अलाउ किया जाएगा अगर आपके पास एग्रीमेंट नहीं है, एक्ट कह रहा नहीं देंगे। आप चाहे फिर बाद में लड़ते रहो, मैंने तो बोला था मुझे सैलरी चाहिए, मुझे सैलरी चाहिए, अगर चाहिए थी तो एग्रीमेंट लिखवाते, नहीं लिखवाया तो एक्ट कहता है नहीं दिया जाएगा क्योंकि प्रूफ चाहिए, प्रूफ नहीं है तो एक्ट के थ्रू चलना पड़ेगा। तो एक्ट कहता है कोई सैलरी कमीशन नहीं दिया जाएगा। तो ये टोटल छह बातें हैं जो एक्ट हमें बताता है गाइस। अब इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या कोई माइनर, माइनर बोले तो 18 साल से नीचे के लोग पार्टनर बन सकते हैं? तो यस, माइनर को पार्टनर बनाया जा सकता है अगर सारे पार्टनर्स एग्री करते हैं for the benefit of partnership, firm के बेनिफिट के लिए, ठीक है। अब जो मेन चीज़ है, आपको ये सब चीज़ें पता चल गई। अब जो बंदे होते हैं जो partnership को चलाते हैं उन्हें पार्टनर्स के नाम से जाना जाता है। ये जिस बिजनेस को रन करते हैं उसे partnership फर्म के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो भी आपकी कंपनी खुलेगी, कंपनी नहीं बोलते उसे, फर्म बोलेंगे, ठीक है। यानी कि जो भी आपने बिजनेस ओपन किया है तो उसको हम partnership फर्म के नाम से जानते हैं। तो ये चीज़ें गाइस आपको पता होनी चाहिए जो कि आपके आगे का बेस बनाएंगी, ठीक है। इसके बाद गाइस जब आपको ये बेस पता चल जाएगा तो अब आपको बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स हैं जो इस चैप्टर में आपको प्रैक्टिकली सीखने हैं, लाइक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की कैलकुलेशन, ड्राइंग की कैलकुलेशन, लोन की कैलकुलेशन, सैलरी एंड कमीशन की, इसके अलावा पास्ट एडजस्टमेंट है आपका। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आपको इस चैप्टर में सीखने को मिलेंगे कि partnership में आखिर काम क्या होता है, क्या बनाया जाता है, इनकी कैलकुलेशन कैसे होती है। तो ये आपको इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा। आई होप गाइज आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, आईडी है tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.